ट्रिप के शौकीनों को नई नई जगह एक्सप्लोर करना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ट्रिप पर जाने वाले कई लोगों के साथ MOTION SICKNESS की समस्या होती है। MOTION SICKNESS यानी सफ़र के दौरान उल्टी या जी मचलाना। कई लोगों का यह मानना है कि लंबे समय के बाद सफ़र पर निकलने से ऐसा होता है, लेकिन यह समस्या उन लोगों के साथ भी पेश आती है जो हमेशा ट्रिप पर सफ़र में जाते रहते हैं। खासतौर पर पहाड़ी इलाकों में सफ़र के दौरान कई लोगों को उल्टी रोकने की हर मुमकिन कोशिश के बाद भी उल्टी आ ही जाती है। ऐसे में कई बार मन में सवाल आता है कि ट्रिप के दौरान आखिर उल्टी क्यों आती है। आइए जानते हैं इससे जुड़ा तथ्य। हमारे शरीर का संतुलन बनाए रखने में भीतरी कान में मौजूद तरल पदार्थ बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। शरीर के गतिशील होने की स्थिति में यह तरल पदार्थ मस्तिष्क को लगातार सिग्नल देता है। मस्तिष्क से प्राप्त होने वाले संदेशों के आधार पर ही चलने और बैठने के दौरान शरीर का संतुलन बना रहता है। ठीक उसी तरह हमारी आंखें भी मस्तिष्क को दृश्य संबंधी सिग्नल भेजती रहती है। पहाड़ी मोड़ों और खराब रास्तों पर यात्रा के दौरान हमारा शरीर बहुत हिचकोले लेता है और अनिश्चित रूप से हिलता है, जबकि इसी दौरान हमारी आंखें बस या कार के अंदर का स्थिर दृश्य देख रही होती है, जो सामान्यतः स्तरीय होता है। आंखों और कान के तरल पदार्थ द्वारा भेजे गए असंतुलित संदेशों के कारण हमारा दिमाग कंफ्यूज हो जाता है। दिमाग इस स्थिति को गड़बड़ी का संदेश या किसी जहर का दुष्प्रभाव समझता है और शरीर में उपस्थित वोमिटिंग सेंटर को उल्टी करने का आदेश दे देता है। आमतौर पर MOTION SICKNESS का संबंध पेट से समझा जाता है, लेकिन इसका असली कारण असंतुलन के कारण मस्तिष्क से मिलने वाला संदेश है। जो लोग कान से सुनने में असमर्थ होते हैं उनको यह समस्या नहीं होती है, क्योंकि उनका दिमाग सिर्फ आंखों से प्राप्त सिग्नल ही प्राप्त कर रहा होता है। तो यात्रा के दौरान होने वाली उल्टी की यह समस्या हमारी पेट की गड़बड़ी से संबंधित नहीं है, जैसा आमतौर पर समझा जाता है। असल में यह हमारे दिमाग के द्वारा पैदा की गई समस्या है।